hello friend, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Rashid ki business idea और मैं पहुंच गया हूं babhana Pashu Mandi, जो कि प्रत्येक बुधवार को ये मंडी लगता है। बिहार के जहानाबाद डिस्ट्रिक्ट में ये मंडी आता है। जहानाबाद रेलवे स्टेशन से इस मंडी की दूरी पाँच किलोमीटर है। तो babhana Pashu Mandi प्रत्येक बुधवार को लगता है और इस मंडी में आपको गाय भैंस दोनों ही मिल जाती है। तो आज के वीडियो में बिकी हुई गाय का भी डिटेल देने वाला हूं। जो पीछे आपने गाय देखा है एक ब्लैक एंड वाइट, वो सेल हुई है, उसका डिटेल बताएंगे। प्लस आपको जो गाय सेल के लिए उपलब्ध है उसका भी डिटेल बताया जाएगा। कुछ देसी गाय का भी डिटेल इस वीडियो में देंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दें। सबसे पहले इस गाय का डिटेल देना चाहेंगे, जो कि ये गाय काफ़ी अच्छी लगी मुझे, लेंथ भी काफ़ी बढ़िया है और इसके लेवटी का गैप जो है, यानी चारों थनों के बीच में जो गैप है छेमी का, वो काफ़ी बढ़िया है। तो इसका करीब से कवर करेंगे अडर और गाय को घुमाकर भी दिखाने के लिए कहा है इनके ऑनर को, तो गाय को निकाला जाएगा, घुमाकर दिखाया जाएगा। उस एंगल से एक बार इसका वीडियो कवर कर लेते हैं ताकि आपको पूरा बॉडी इस एंगल से भी समझ में आ जाए। और ये देख सकते हैं, इसी गैपिंग की मैं बात कर रहा हूँ, काफ़ी बढ़िया है। दूसरे ब्यात पे ये गाय बताई जा रही है, दूसरी बार बच्चा दी है, दांत में मिल चुकी है और फ्रंट साइड से थनों की बनावट इस एंगल से देख सकते हैं। 16 लीटर इसके नीचे मिल्किंग कैपेसिटी बताया जा रहा है दोनों समय का। और मात्र अभी इस गाय को बच्चा देकर तीन से चार दिन हुआ है, जैसा कि इनके ऑनर का कहना है। तो घुमा कर दिखाया जा रहा है, आप लोग बढ़िया से इस गाय को देखें, इसके थनों की बनावट देखें और गैपिंग पे भी नज़र रखें। गैपिंग मुझे काफ़ी पसंद आया, इस गाय का जो गैपिंग है छेमी के बीच में वो काफ़ी शानदार है। तो दांत में मिली हुई 16 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताया जा रहा है दोनों समय का। और डिमांड की अगर बात करें तो 55,000 प्राइस रखा गया है, पचपन हज़ार रुपये इस गाय का। देख सकते हैं गैप काफ़ी शानदार, ये गैप होना चाहिए गाय के अंदर ताकि मिल्किंग करने में किसी तरह का कोई दिक्कत ना हो। और बच्चा इसके नीचे मेल है, बाछा बच्चे के साथ में ये गाय है। तो इसी तरह की और भी मंडी में गाय है, बने रहें हमारे साथ वीडियो में अंत तक, आपको पूरी डिटेल देंगे। तो चलिए दूसरी गाय जो देख पा रहे हैं इसका भी डिटेल देना चाहेंगे। काफ़ी टाइट अडर की गाय है, बहुत सारे भाई देखकर ये बोलेंगे कि इतना अडर नहीं है इसका, लेकिन देखने में उतना समझ में नहीं आ रहा है। एक बार और गाय को बाहर निकलवाऊंगा मैं, जो कि काफ़ी बढ़िया अडर की गाय है, टाइट है, बिल्कुल कसा हुआ थन जिसे बोलते हैं, इस गाय का जो थन है वो कसा हुआ है। दांत में ये भी गाय मिल चुकी है और ये गाय भी अपने दूसरे ही ब्यात में बताई जा रही है। तो ये गाय भी काफ़ी अच्छी है, देख सकते हैं एक बार और। और इसका भी जो लेवटी का गैप है वो काफ़ी अच्छा है। तो चलिए एक बार और घुमा कर दिखा रहे हैं। और इसके नीचे भी मिल्किंग कैपेसिटी दोनों समय का 16 लीटर ही बताया जा रहा है। तो इस एंगल से देख सकते हैं आप गाय काफ़ी बढ़िया, और करीब से थनों की बनावट देख सकते हैं आप।
और गाय का हाइट लेंथ जो भी है आप क्लियर वीडियो में देख पा रहे हैं। 16 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी है। दूसरे ब्यात पे ये गाय बताई जा रही है और इसका जो डिमांड रखा गया है इनके ऑनर द्वारा वो 51,000 रखा गया है, इक्यावन हज़ार रुपया। बच्चा इसके नीचे मेल है, बछड़ा बच्चे के साथ में है। तो चलिए गाय को वापस लेकर जा रहे हैं। एक बार और थन बैक साइड से कवर करना चाहेंगे ताकि आप लोग थनों की बनावट देख सकें। और कसा हुआ थन है जिसके वजह से आप दूध का अंदाज़ा नहीं लगा पाएंगे, थोड़ा सा ऐसा ज़्यादा भी है। तो चलिए इसका बात करते हैं। ये गाय भी काफ़ी बढ़िया है, लेंथ और हाइट में दोनों ही काफ़ी शानदार है। और मंडी की मैं समझता हूँ कि सबसे लेंथ वाली गाय यही है और हाइट वाली। तो इस गाय का डिटेल आपको देंगे आगे। फिर बिकी हुई जो गाय है वो भी काफ़ी अच्छी है, तो उसका भी डिटेल आप लोगों को देंगे इसके बाद। बने रहें वीडियो में अंत तक। ये गाय भी दांत में मिल चुकी है, अडर की बनावट देख सकते हैं इस गाय की, और दांत में मिली हुई गाय। और ये भी जो गाय देख पा रहे हैं आप, ये अपने दूसरे ब्यात में बताई जा रही है, यानी दूसरी बताई जा रही है, लेकिन हो सकता है तीसरी भी हो। लेकिन बहुत सारी ऐसी एच एफ गाय क्रॉस ब्रीड की जो होती है वो दांत में मिल जाती है तो दूसरी भी होती है, तीसरी भी हो सकती है। ये कहना ये होगा कि दूसरी हो, हो सकता है तीसरी भी हो। तो 15 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी, उनचास हज़ार रुपये डिमांड रखा गया है इस गाय का। और ये जो गाय बिकी हुई है इसका आपको डिटेल देता चलूँ। काफ़ी शानदार गाय ये भी है हाइट लेंथ में, और इसका मिल्किंग भी किया गया है कुछ, जैसा कि इनके ऑनर का कहना था। ये गाय सेल हो चुकी है और इनके पास एक और गाय है, उसका भी आगे वीडियो में आप लोगों को डिटेल देंगे। तो अडर की बनावट अभी कोई ख़ास तो समझ में नहीं आएगी आपको वीडियो में, देख सकते हैं, क्योंकि इसका कुछ मिल्किंग भी कर लिया गया है। और ये गाय छः दांत पे है और छः दांत पे दूसरी ब्यात में ये बताई जा रही है। तो दांत में मिली हुई गाय जो होती है वो भी दूसरे ब्यात पे हो सकती है, छः दांत वाली भी दूसरे ब्यात पे। इसका जो मिल्किंग कैपेसिटी है तेरह लीटर है और आज की मंडी में ये फोर्टी सिक्स थाउजेंड में सेल हुई है, फीमेल बच्चा के साथ में ये गाय। और ये गाय की तरफ बढ़ेंगे तो इसका भी डिटेल आप लोगों को देना चाहेंगे। देख सकते हैं ये भी एच एफ क्रॉस में है और चार दांत पे ये गाय बताई जा रही है, पहले ब्यात में है अपने ये। तो इस एंगल से देख सकते हैं, उस एंगल से भी वीडियो कवर करेंगे ताकि आपको और क्लियर समझ में आए। और मंडी में शेड डाला हुआ है जिसके वजह से इधर से थोड़ा सा क्लियर आपको नहीं समझ में आ रहा होगा, और ये एंगल में धूप है जिसके वजह से आपको थोड़ा सा और क्लियर समझ में आएगा। अडर की बनावट देख सकते हैं ये गाय का, चार दांत में चौदह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी इसका बताया गया है दोनों समय का। और डिमांड की अगर बात की जाए तो इस गाय का फोर्टी सेवन थाउजेंड डिमांड रखा गया है, जो कि चौदह लीटर तो मिल्क नहीं करेगी, मुझे ये पता है। दोनों टाइम में ये गाय दस ग्यारह लीटर तक दूध निकाल सकती है, दस तक मेरा एक अनुमान है। और बच्चा यहाँ पर देख पा रहे हैं, फीमेल बच्चा है, तो बछिया बच्चे के साथ में ये प्लस पॉइंट है। और करीब से थनों को देख सकते हैं। एक बार और बैक साइड से भी दिखाऊंगा। 10 लीटर तक ये मिल्क निकाल सकती है, जहां तक मेरा एक्सपीरियंस है। तो आप लोग भी कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कितना मिल्क करेगी ये। 14 बताया गया है। आगे इस गाय का डिटेल आप लोग जानें, जो कि मैं पहले ही आपको कहा कि एक ही ऑनर की दो गाय, जो एक सेल हुई थी वो गाय जो मैंने डिटेल दिया 46,000 में बिकी, और ये गाय उन्हीं की है, तो इसका भी डिटेल आप लोगों को देना चाहेंगे। ये गाय 4 दांत पे है और ये गाय अपने पहली ब्यात में बताई जा रही है। तो अडर इसका भी कसा हुआ है, टाइट अडर है, और इस एंगल से देख सकते हैं गाय। तो बछिया ही कहेंगे, पहले ब्यात में है ये। और मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे दोनों समय का 14 लीटर बताया जा रहा है, 14 लीटर। और डिमांड की अगर बात की जाए तो इस गाय का 56,000 प्राइस रखा गया है। तो अडर एक बार और आप लोग अच्छे से देख लें, टाइट अडर की गाय है और कसा हुआ थन है इसका। छप्पन हज़ार रुपया प्राइस रखा गया है, 14 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताया गया है। और बच्चा इसके नीचे मेल है, बाछा बच्चा है। तो बिकी हुई गाय वो साइड में है जो सेल हो गई, देख पा रहे हैं। और ये गाय अभी सेल के लिए उपलब्ध है। तो चलिए आगे कुछ और गाय का डिटेल आप लोगों को देता चलूं। साहिवाल गाय 6 दांत पे है और ये गाय प्रेग्नेंट है, दूसरे ब्यात में है अभी, दूसरी बार गाभी नहीं है, 6 दांत की। और मिल्किंग कैपेसिटी इस गाय के नीचे में 15 लीटर बताया जा रहा है। तो वाकई में अगर 15 लीटर मिल्क करती है तो फिर तो बहुत ही बढ़िया बात है, लेकिन अनुमान लगाना और कहना मुश्किल है। हालांकि ऐसे भी जहां तक मुझे लगता है 15 लीटर तो नहीं करेगी, लेकिन अडर की बनावट काफ़ी बढ़िया बना रही है, देख सकते हैं। घुमा कर दिखाया जा रहा है इस गाय को। और बहुत कम ऐसी गाय होती है साहिवाल में जो इस तरह की अडर की देखने को मिलेगी आपको, जो कि बिहार की मंडियों की मैं बात कर रहा हूँ, अदर जगह मिल जाए आपको। तो अभी इसके पास बच्चा देने में भी समय है, लगभग 12 से 14 दिन का समय बताया जा रहा है। और ब्याने के बाद 15 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी और इसका जो डिमांड बताया जा रहा है वो 51,000 बताया गया है। तो ऑर्डर एक बार और देख सकते हैं, और भी ऑर्डर बनाएगी ये। तो चलिए एक और देसी गाय हमारी और आपकी। तो वीडियो को लाइक करें यार, बहुत मुश्किल होता है मंडियों में वीडियो कवर करना, और आप लोग लाइक करते हैं तो आत्मविश्वास बढ़ता है। और कोशिश करता रहता हूं कि हर तरह का वीडियो आप लोगों को कवर करके डिटेल दिया जाए, देसी गाय हो या किसान भाई की या फिर डेयरी फार्मर लाइक। तो ये गाय देसी देख पा रहे हैं और ये भी प्रेग्नेंट है और ये गाय दांत में मिल चुकी है। अगर नस्ल की बात करें, प्रजाति की, तो ये गिर क्रॉस ब्रीड में गाय देख पा रहे हैं आप और इस एंगल से देख सकते हैं। काफ़ी शानदार गाय देसी दांत में मिली हुई है। और ब्याने के बाद इसके नीचे मिल्किंग कैपेसिटी जो बताया जा रहा है वो दोनों समय का आठ लीटर से नौ लीटर का अनुमानित बताया जा रहा है कि आठ से नौ लीटर दोनों टाइम में मिल्क करेगी। और डिमांड की अगर बात की जाए तो इस गाय का जो डिमांड रखा गया है वो thirty seven thousand five hundred रखा गया है। चलिए इसके बारे में बात करते हैं, जो कि ये भी देसी है लेकिन प्योर नहीं है, क्रॉस ब्रीड में आ चुकी है ये गाय। और ये गाय दांत में मिल चुकी है और अपने दूसरे ब्यात में है, ये दांत में मिली हुई गाय है, दूसरे ब्यात में है। मिल्किंग कैपेसिटी की अगर बात करें तो दोनों समय का 10 लीटर इसके नीचे मिल्किंग कैपेसिटी बताया जा रहा है। तो उस एंगल से भी इस गाय का वीडियो कवर करेंगे। और डिमांड की अगर बात की जाए तो इस गाय का जो डिमांड बताया गया है वो छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपया बताया जा रहा है, साढ़े छत्तीस हज़ार रुपया। तो मंडियों में रेट अलग अलग बताया जाता है, जैसा टाइम होता है, यानी टाइम मीन्स कि जिस टाइप का मार्केट होता है, कभी हज़ार दो हज़ार ज़्यादा भी बता दिया जाता है, कभी कम भी बताया जाता है। और अक्सर मंडियों में प्राइस ज़्यादा रहता है, तो जब भी मंडी आए तो कम ज़्यादा करवा लें ज़रूर। इसका बच्चा मेल है तो मंडी में इसलिए मैं कह रहा हूँ कि प्राइस यहाँ पर ज़्यादा बताया जाता है ताकि आप लोग धोखा ना खाएं। मंडी में आए तो बार्गेनिंग ज़रूर करें। जिस गाय का आपको पैंतालीस हज़ार रुपया बताया जाता है, बारह लीटर दूध बताया जाता है, वो गाय हो सकती है आपको thirty thousand, thirty five thousand तक मिल जाए। क्वालिटी के ऊपर होता है, मंडियों के ऊपर में भी होता है। कोई मंडी में ज़्यादा बार्गेनिंग किया जाता है, किसी में कम। तो मेरी कोशिश यही होती है कि वीडियो के माध्यम से अपने सब्सक्राइबर व्यूवर्स को हर तरह की जानकारी दूं। तो ये जो गाय देख पा रहे हैं छः दांत की बताई जा रही है और मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे दस लीटर बताया गया है दोनों समय का। और अगर डिमांड की बात करें तो थर्टी नाइन थाउजेंड प्राइस रखा गया है, उनचालीस हज़ार रुपया। बच्चा मेल है तो ये गाय भी थर्टी थाउजेंड के नीचे में मिल जाएगी आपको, जो कि बच्चा यहाँ पर देख पा रहे हैं, बछड़ा बच्चा है। तो चलिए आगे इस गाय का डिटेल देंगे, उसके बाद फिर वीडियो को भी अंत करेंगे। कोशिश कर रहा हूँ एक दो किसान भाई की गाय का डिटेल देता चलूँ आपको। और ये बिल्कुल किसान भाई की गाय है और छोटे किसान भाई हैं, तो ये गाय अपने सेल करने के लिए लाए हैं मंडी में, दांत में मिली हुई है और मिल्किंग कैपेसिटी 10 लीटर बताया जा रहा है इस गाय के नीचे में, जो कि अडर की बनावट देख सकते हैं। और प्राइस की अगर बात की जाए तो मात्र थर्टी वन थाउजेंड प्राइस रखा गया है, कुछ ना कुछ इसमें भी कम ज़्यादा कर दिया जाएगा। किसान भाई की गायों का अक्सर मैं वीडियो कवर करता रहता हूं, तो आप लोगों को बताता हूं, किसान भाई की जो गाय होती है उसमें रेट काफ़ी रीजनेबल मिलेगा आपको। ज़्यादातर कोई कोई किसान भाई ऐसे हैं जो ज़्यादा बताते हैं, लेकिन ज़्यादातर आपको व्यापारी भाइयों से किसान भाई की गाय का रेट डाउन मिलेगा। और जैसा कि इस गाय का रेट आप देख रहे हैं थर्टी वन थाउजेंड है और कम ज़्यादा भी कर दिया जाएगा, कोई फिक्स नहीं है। बच्चा इसके नीचे फीमेल है। तो चलिए वीडियो को करेंगे अंत। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं।